ये मेरा electrochemistry का सेकंड वीडियो है। फर्स्ट वीडियो में मैंने आपको ये बताया था कि electrochemistry ये जो चैप्टर है उसको हमने दो सेक्शन में डिवाइड कर रखा है। पहले सेक्शन में हम बारे में, उस कॉन्सेप्ट के बारे में सीखने वाले हैं जिसमें हमने केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करना है, और दूसरे सेक्शन में हम उस बारे में पढ़ने वाले हैं जिसमें हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी में बदलने वाले हैं। ठीक है, तो एक्चुअली में ये जो एनर्जीज हैं जिस डिवाइस में कन्वर्ट होगा, जैसे केमिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा है या इलेक्ट्रिकल एनर्जी केमिकल एनर्जी में चेंज हो रहा है, ठीक है, ये किसी न किसी इक्विपमेंट, किसी न किसी बैटरी या किसी न किसी सेल में तो कन्वर्ट होगा ना। तो इसी को, इसी के बारे में हमको पढ़ाने वाले हैं। तो पहले तो हम ये देख लेते हैं कि electrochemical Cell क्या होता है। Electrochemical Cell को गैल्वेनिक सेल या वोल्टेइक सेल भी कहते हैं, जिसमें याद रखोगे, जिसमें हम केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने वाले हैं। अब आपको हम बोल देते हैं कि आप डेफिनेशन मत याद रखो, जो बताया उसको मत याद रखो, आप याद रखो एग्जाम्पल। और सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है इसे लर्न करने का, हमारे जो ऑटोमोबाइल्स हैं, गाड़ियां जो होती हैं, उसमें लगा हुआ battery is one of the most important example of electrochemical cell. अब आप खुद सोचो, खुद सोचो कि electrochemical Cell में हम केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे हैं। अब आप जो गाड़ियों का जो बैटरी होता है उसमें क्या होता है, उसके अंदर कुछ केमिकल्स होते हैं, डेफिनेटली उसमें एसिड होता है, ठीक है, वो बता रहा हूं मैं अभी, प्रिंसिपल सारे बातें बताता हूं अभी। तो उसमें क्या होता है कि केमिकल एनर्जी है, कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन हो रहा है उस बैटरी के अंदर में, जिसके कारण हमको उससे इलेक्ट्रिसिटी मिलता है। देखो बैटरी से लाइट जल जाती है कि नहीं जल जाती, तो वही केमिकल एनर्जी किसमें कन्वर्ट हो गई, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। ठीक है, तो एग्जाम्पल याद रखने वाले हैं। तो आपको सिंपल electrochemical Cell या गैल्वेनिक सेल या वोल्टाइक सेल क्या होता है, ये सिंपल डेफिनेशन मैंने बोल दिया। तो पहला टॉपिक हमने कवर कर लिया है, और ये टॉपिक आपको बोर्ड में पूछ लेते हैं कि what is electrochemical cell, ये क्या होता है, ये पूछ लेते हैं एग्जाम में। ठीक है, चलिए अब अगला बात, अगला टॉपिक देखते हैं। अगला टॉपिक है what is Daniell cell, इसे ही हम जिंक कॉपर सेल भी कहते हैं। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस टॉपिक का जो प्रिंसिपल है उसको समझ गए तो आप यहां से टॉपिक को समझोगे पूरा।
इसीलिए ये टॉपिक समझना जरूरी है। ये इस, मतलब ये एक प्रकार से एग्जाम्पल है इन टॉपिक्स को समझने के लिए, ठीक है। तो चलिए डैनियल सेल का वर्किंग प्रिंसिपल समझते हैं, ठीक है। तो वर्किंग ऑफ Electrochemical Cell मतलब डैनियल सेल क्या है, एक प्रकार का Electrochemical Cell है जिसमें मैं क्या करता हूं, जिसमें मैं केमिकल एनर्जी को किसमें कन्वर्ट करता हूं प्यारे बच्चों, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, ठीक है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। नाउ अभी जो मैं एग्जाम्पल बोला हूं ना आपको गाड़ियों का बैटरी, बस आप उसे अपने दिमाग में रखें और उसको बेसिस लेकर डैनियल सेल को समझने वाले हैं, ठीक है। तो, आ, मैं आपको थोड़ा डायग्राम के हेल्प से ही डैनियल सेल को एक्सप्लेन करता हूं। तो यहां पर आप केयरफुली देखें क्या हम यहां बना रहे हैं। तो मैंने यहां पर एक कंटेनर ले रखा है और यहां मैंने दूसरा कंटेनर ले रखा है, ठीक है। ये एक्चुअली में, अ, दो कंटेनर ले लिया, इस पे मैंने कोई केमिकल फीड कर दिया, इस पे भी मैंने कोई केमिकल रखा है, यहां पर मैंने रखा है। एक्चुअली में मैं क्या किस क्या एक्सप्लेन कर रहा हूं, डैनियल सेल एक्सप्लेन कर रहा हूं। डैनियल सेल एक्चुअली में होता क्या है, ये होता है कॉपर जिंक सेल, इसको ही हम कॉपर जिंक सेल भी कहते हैं। तो मैं इसके प्रिंसिपल को एक्सप्लेन करने के लिए यहां पर मैं बोलता हूं कि मैंने Z N S O four put up कर लिया, ठीक है, और यहां पर मैंने पुटअप कर दिया C U S O four. Zinc sulphate और कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन मैंने दो कंटेनर में पुटअप कर दिया। अब मैं बोल रहा हूं कि यहां मैंने एक, अ, रॉड डाल दिया, एक मेटल रॉड मैंने डाल दिया, ठीक है, मेटल रॉड है ये, और यहां पर भी एक मेटल रॉड डाल दिया, ठीक। अब ये मेटल रॉड कौन सा है, तो ये मेटल रॉड है जिंक का। जिंक के अलावा कुछ भी हो सकता है, लेकिन मैं बताऊंगा जिंक ही क्यों लिया, ठीक है ना। और यहां मैंने क्या ले लिया है, कॉपर रॉड ले लिया है। तो मैं अभी इसे कॉपर रॉड और जिंक रॉड कह रहा हूं। ये एक दो मेटल है, प्योर मेटल। प्योर मेटल को मैंने सॉल्यूशन में डीप करके रखा है, प्योर मेटल को सॉल्यूशन में डीप करके रखा है दो अलग-अलग कंटेनर में, ठीक। अब मैंने क्या किया, इनको एक वायर से लिंक कर दिया, मेटेलिक वायर, कोई भी एक वायर, पतला वायर ले लिया, उससे इसको कनेक्ट कर दिया। तो मैंने ये ऑब्जर्व किया, क्या ऑब्जर्व किया मैंने कि यहां से एक इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहा है, ठीक है। कहां से इलेक्ट्रॉन फ्लो रहा, फ्लो हो रहा है, जिंक से लेकर कॉपर की तरफ एक इलेक्ट्रॉन फ्लो होने लगा, ठीक है। तो फ्लो, जो इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहा है, इसी के कारण करंट प्रोड्यूस हो गया। मतलब आप यहां पर यदि एक बल्ब लगा लें तो ये बल्ब क्या हो जाएगा, जल जाएगा। क्यों जल जाएगा? क्योंकि फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन, यही तो क्या है, इलेक्ट्रिसिटी या करंट।
क्लियर हो गया? अब जो एग्जाम्पल मैंने बोला था उसको मैं बोला हूं, बार बार मैं उस एग्जाम्पल को लेता रहूंगा। जो गाड़ियों में जो बैटरी होती है उसमें आपने देखा होगा दो टर्मिनल होते हैं, ठीक है, एक होता है पॉजिटिव टर्मिनल, एक होता है निगेटिव टर्मिनल। दो टर्मिनल होते हैं उसमें। ये वही टर्मिनल्स हैं यहाँ पे, ये ये अब कौन सा पॉजिटिव है कौन सा निगेटिव है, कहां से कहां इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे हैं, सारी बातें मैं बताने वाला हूं, ठीक है। चलो तो देखते हैं आखिर ये इलेक्ट्रॉन कैसे फ्लो हो रहा है और क्यों फ्लो हो रहा है। तो आप ये देखना कि यहां से जिंक वाले जो कंटेनर है वहां से इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहा है, ठीक है। तो जहां आपको ये रेडॉक्स रिएक्शन के बारे में पता होगा या सुन रखा होगा, ऑक्सीडेशन एक टर्म होता है। क्या होता है? ऑक्सीडेशन। तो आप ऑक्सीडेशन क्या होता है प्यारे बच्चों? ऑक्सीडेशन मतलब होता है loss of electron, loss of electron या लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन कहां होता है ये याद रखो। लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है एनोड में। देखो मैं फिर से बोल देता हूं, एनोड ऑक्सीडेशन, ये प्रोनाउंसिएशन सेम जैसा है ए और ओ, एनोड ऑक्सीडेशन। तो आप ये तीन बात लर्न कर लो। एनोड का रिलेशन किससे है? ऑक्सीडेशन से। और ऑक्सीडेशन का मतलब क्या है? Loss of electron. Anode oxidation, loss of electron. अब एनोड क्या होता है? तो एनोड वो इलेक्ट्रोड है, वो रॉड है, जिसको जिंक रॉड मैंने कहा था थोड़ी देर पहले। अभी इसी जिंक रॉड को अब अच्छे शब्दों में बोल रहा हूं, मेरे को रॉड बोलना पसंद नहीं है अभी, तो मैंने क्या बोल दिया, इसी को इलेक्ट्रोड बोल दिया। और अच्छे शब्दों में बोला तो मैंने क्या बोल दिया, ये एक प्रकार का क्या है प्यारे बच्चों, एनोड। तो एनोड वो इलेक्ट्रोड है, ये क्या है, एक प्रकार का इलेक्ट्रोड। देखो अच्छे अच्छे वर्ड्स यूज कर रहा हूं मैं, बेकार यूज वर्ड भी यूज कर रहा हूं, अच्छे वर्ड भी यूज किया। बेकार वर्ड क्या हो गया, रॉड। और थोड़ा अच्छा वर्ड क्या हो गया, इलेक्ट्रोड। और अच्छा वर्ड क्या हो गया, एनोड। बस सब चीजें एक ही हैं, आप केवल बेसिक लेवल पे फ्रेंडली लैंग्वेज पे सब चीजों को समझो। तो ऑक्सीडेशन एनोड पे होगा। ऑक्सीडेशन का मतलब क्या है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो अब लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन को समझ लो। देखो यहां से प्यारे बच्चों, ये एक रॉड है, ये इलेक्ट्रॉन को लॉस कर रहा है, मतलब इलेक्ट्रॉन दान कर रहा है, ठीक है ना। तो एनोड में ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन का मतलब लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। अब एनोड कौन एक्ट कर रहा है हमारे इस एग्जांपल में, जिंक। जिंक को मैंने कहां डीप कर रखा है, ZnSO4 में। तो देखो जिंक क्या होगा, ये जिंक रॉड है मेरे पास में, ठीक है ना, ये जिंक रॉड है। अब जिंक रॉड में जिंक के बहुत सारे छोटे छोटे एटम हैं। अब ये मैंने एक एटम ले रखा है आपको समझाने के लिए, ऐसे यहां पर इस रॉड में जिंक के सो मैनी एटम्स, करोड़ों एटम्स हैं। अब ये जो, जो है, ये जिंक जो है वो Zn2 plus में कन्वर्ट होगा और टू इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा। अब देखो ध्यान से देखना, ये जो जिंक है यही तो ये वाला जिंक है। जिंक मेटल जो है ये दो पार्ट में टूटा है, ये दो पार्ट हो गए, हो गए कि नहीं दो पार्ट, ये दो पार्ट में टूटे हैं। ये Zn two plus ion जो है वो कहां जाएगा, वो आ जाएगा इस सॉल्यूशन पे, और जो दो इलेक्ट्रॉन है वो यहां से फ्लो हो गए ऊपर से, ठीक। तो जिंक रॉड में जिंक के बहुत सारे छोटे छोटे एटम हैं, ये एटम दो पार्ट में टूट गए, कौन कौन से, एक आयन और एक इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन ऊपर फ्लो होने लगे और जिंक के आयंस जो है वो सॉल्यूशन पे ड्रॉप हो गए, ठीक है। अब देखो इधर की कहानी देखते हैं, ये इलेक्ट्रॉन इधर फ्लो हो रहा है, फ्लो हो रहा है, फ्लो हो रहा है, फ्लो हो रहा है और यहां आ गया। ये क्या है, ये एक्चुअली में कॉपर रॉड है, ठीक है, कॉपर रॉड है। कॉपर रॉड क्या है, बेकार वर्ड, इसको ही मैं थोड़ा अच्छा वर्ड यूज करूं तो ये क्या है, एक इलेक्ट्रोड है, ठीक है। जो रॉड बैटरी में यूज हो रहा है उसको मैंने इलेक्ट्रोड का नाम दे दिया। और अच्छे शब्दों में बोले तो ये जो यहां पर क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट हो रहा है, इलेक्ट्रॉन इधर से फ्लो होकर इधर आया तो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट हो रहा है या इलेक्ट्रॉन गेन हो रहा है। जहां पर गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन है, अब याद करो फिर से, gain of electron, gain of electron कहां हो रहा है, कहां हो रहा है, तो कैथोड। अब मैं इस रॉड को एक नया नाम दे दिया कैथोड। क्लियर हो गया, ये रॉड अब क्या हो गया है, कैथोड हो गया है, इसको मैंने कैथोड बोल दिया है। और कैथोड पे क्या होता है, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन को हम क्या बोलते हैं, रिडक्शन, ठीक है। तो ये तीन तीन के सेट मैंने बना दिए, oxidation, loss of electron anode, reduction, gain of electron cathode, ठीक है। चलो अब देखो यहां पर फिर से एक इंपॉर्टेंट बात देखो, इलेक्ट्रॉन इधर आए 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 और यहां पर कोई ना कोई तो एक्सेप्ट करेगा। अब इलेक्ट्रॉन को कौन एक्सेप्ट कर रहा है, तो यहां देखो, यहां पर मैंने इस कंटेनर में क्या फील करके रखा है, कॉपर सल्फेट। तो आपको प्यारे बच्चों पता होगा कॉपर सल्फेट एक सॉल्ट है जो Cu2 plus और SO4 two minus में ब्रेक हो सकता है। अब ये कॉपर आयन, इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो यही कॉपर आयन क्या करेगा, Cu2 plus जो है वो ये दो इलेक्ट्रॉन को गेन कर लेगा। मैं गेन करवा लेता हूं, एक बार फिर से दोबारा से लिख देता हूं इसको, Cu2 plus plus two electron gives Cu। इस Cu का क्या होगा, अब ये Cu क्या होगा, ये Cu इस रॉड पे डिपॉजिट होने लगेगा।
देखो मैंने ये रिएक्शन ऊपर लिखा और ये रिएक्शन नीचे लिखा, एनोड और कैथोड के रिएक्शंस हैं। एनोड में जिंक जो है वो दो पार्ट में ब्रेक हो गया, एक पार्ट इलेक्ट्रॉन जो है वो ऊपर से फ्लो होकर इधर आ गया, दूसरा पार्ट जो जिंक आयन है वो इस कंटेनर में ड्रॉप हो गया, ठीक है। दूसरा आपने यहां देखा कि यही इलेक्ट्रॉन को कॉपर आयन ने गेन कर लिया। अब कॉपर आयन ने गेन कर लिया तो यहां पर एक प्रोडक्ट बन रहा है कॉपर। अब ये कॉपर का क्या होगा, तो ये कॉपर इस रॉड पे डिपॉजिट होने लगेगा। ये दो बातें मैंने कही है। तो इस ड्यूरेशन में क्या होगा, इंपॉर्टेंट बात, यहां पर जिंक धीरे धीरे टूट रहा है, एक पार्ट इसमें आ गया, इसका मतलब ये जिंक का धीरे धीरे क्या हो रहा है प्यारे बच्चों, डीके हो रहा है। डीके का मतलब समझ रहे हैं, इसका लॉस हो रहा है, इसका मास धीरे धीरे कम होता जाएगा, इसका भार धीरे धीरे कम होता जाएगा, ठीक है ना। ये जिंक है, जिंक रॉड आयंस और इलेक्ट्रॉन में टूट रहा है ना भाई, तो जो टूटेगा वो धीरे धीरे खत्म हो रहा है। यहां पर अब जिंक का एटम धीरे धीरे कम होता जाएगा, ठीक। और अब देखो ये इलेक्ट्रॉन इधर आ रहे हैं, आ रहे हैं, आ रहे हैं, आ रहे हैं, यहां पर यहां आ जाओ। अब यहां पर जो कॉपर आयन है, इस सॉल्यूशन में जो कॉपर आयन है वो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करके कॉपर में कन्वर्ट हो रहा है, और वो कॉपर अब क्या हो रहा है, अब वो कॉपर यहां पर डिपॉजिट होता जा रहा है। अब कॉपर डिपॉजिट होता जा रहा है तो इसका मास धीरे धीरे क्या होगा, बढ़ता जाएगा, इसका मास धीरे धीरे बढ़ आएगा। बात समझ में आ गई, ठीक है। तो हमने अभी दो बातें सीख ली, इसका मास धीरे धीरे कम होगा, इसका मास धीरे धीरे बढ़ेगा। अब फिर से उस एग्जाम्पल पे आ जाओ, बैटरी वाला एग्जाम्पल। आपने नोटिस किया होगा कि जो हम कोई भी बैटरी यूज करते हैं वो शुरू में उसका ब्राइटनेस ज्यादा होता है, मतलब वो इलेक्ट्रिसिटी ज्यादा प्रोवाइड करता है। कुछ दिन बाद हमने देखते हैं कि जैसे जैसे हम यूज करते जाते हैं, कुछ दिन बाद हम ये देखते हैं या नोटिस करते हैं कि वो जो लाइट जो उससे जलाते हैं ना, उसका ब्राइटनेस कम होता जाता है। कुछ दिन बाद देखोगे तो वो खराब हो जाता है, हो जाता है ना। तो आप खुद सोचो आखिर वो खराब क्यों होता होगा। तो खराब इसलिए हो रहा होगा क्योंकि वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस नहीं कर पा रहा है। इसका मतलब यहां पर उसी बात को बेसिस लेके इसको समझो क्या हो रहा है यहां पर। भाई यहां पर जिंक के एटम है तभी वो इलेक्ट्रॉन लॉस कर रहे हैं। यदि जिंक के एटम धीरे धीरे कम हो रहे हैं तो एक समय ऐसा आएगा कि वो खत्म हो जाएंगे। वैसे ही आप इधर आ जाओ, यहां पर कॉपर आयन इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर रहा है। जब तक कॉपर आयन है तब तक एक्सेप्ट करेगा। अब यहां पर कॉपर आयन ही नहीं रहेगा तो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने वाला कौन होगा, कोई नहीं होगा। ऐसे सिचुएशन पे क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन का फ्लो रुक जाएगा, यहां देने वाले नहीं रहेंगे, यहां लेने वाले नहीं रहेंगे, इलेक्ट्रॉन फ्लो ही नहीं होगा, इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं होगा तो फिर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस नहीं होगी, मतलब आपका बैटरी खराब हो गया।
अब आप एक एक बात सोचो, अभी इलेक्ट्रॉन का फ्लो कहां से कहां हो रहा है? ये देखो इलेक्ट्रॉन का फ्लो कहां से कहां हो रहा है प्यारे बच्चों, तो ये है एनोड, ये है कैथोड। तो मैं यहां पर एक बात कह देता हूं, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन, ये एक इंपॉर्टेंट बात है आपके लिए। फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन ये कहां से कहां हो रहा है बताइए? तो ये होता है एनोड से कैथोड की ओर हो रहा है, ठीक है। और आपको पता होगा कि फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन जिस डायरेक्शन पे हो रहा है उसके अपोजिट डायरेक्शन पे हम फ्लो ऑफ करंट कहते हैं। क्लियर है क्या? तो ये मैंने फ्लो ऑफ करंट कह दिया। तो ये ऑब्जेक्टिव में पूछ लेते हैं कि इलेक्ट्रॉन का फ्लो कहां से कहां होता है, एनोड से कैथोड, और करंट का फ्लो इलेक्ट्रॉन के फ्लो के डायरेक्शन का जस्ट अपोजिट होता है, मतलब कैथोड से एनोड होगा। ये जो हमने लिख रखा है, ये ये जो दो रिएक्शन हमने लिख रखा है, ये रिएक्शन ही मान लो अभी फिलहाल तो, ठीक है। और ये जो कंटेनर है, इस कंटेनर में एक रिएक्शन हो रहा है, इस कंटेनर में दूसरा रिएक्शन हो रहा है। तो आप खुद सोचना, ये दोनों कंटेनर मिलकर ही क्या है, एक सेल है। नाउ अब आप इंपॉर्टेंट बात समझना, मान लिया कि हमने इस सेल को छुपा दिया, या भाई आपको थोड़ी देर के लिए भूल जाओ, तो क्या इसमें करंट फ्लो होगा? नहीं होगा। भाई करंट के लिए तो एक कनेक्टिंग वायर चाहिए ना। अब यहां पर आप इसको हटा दो तो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कौन करेगा? मतलब सेल एग्जिस्ट कब करेगा? कोई भी सेल एग्जिस्ट करेगा जब आपके पास में एनोड और कैथोड या पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हो, ठीक है। मतलब आप ये समझना कि मैं यदि इसे छुपा दूं, इसको मैं हाइड कर दूं, तो ये वाला जो पोर्शन बचता है इसको हम क्या बोलते हैं, ये होता है एक्चुअली में हाफ सेल कहलाता है, आधा सेल, आधा सेल, हाफ सेल, आधा तो बोलते नहीं है, अर्ध सेल बोलते हैं हिंदी में, ठीक है, बट हाफ को हम जनरली आधा बोल देते हैं ना हिंदी में, बट ठीक है। हाफ सेल क्या होता है समझ में आ गया प्यारे बच्चों। और ये भी हाफ सेल है, यदि मैं इसे हाइड कर दूं, सिर्फ इस पोर्शन को पूछूं तो this is half cell. Clear हो गया। तो हमने थोड़ी देर पहले आपको बता रखा था कि हम इस टॉपिक में क्या-क्या कवर करने वाले हैं, तो उसमें एक बात तो ये है कि हम हाफ सेल आपको समझा दिए, ठीक है। अगला बात यह है कि इस हाफ सेल को मैंने एनोड कह दिया है और इस एनोड पे ये वाला रिएक्शन हो रहा है, ठीक। अब इस रिएक्शन को हम क्या बोलेंगे बताओ, तो हमने कहा इसे हाफ, हाफ सेल रिएक्शन, या और अच्छे वर्ड में क्या बोलोगे, आप और अच्छे वर्ड्स में ये बोल सकते हो कि ये जो है Zn, Zn two plus और टू इलेक्ट्रॉन में जो टूट रहा है, इसे मैंने ये कह दिया कि एनोड पे होने वाला हाफ सेल रिएक्शन, ठीक है। और ये कौन सा रिएक्शन होगा? ये होगा कैथोड पे होने वाला हाफ सेल रिएक्शन। तो ये भी है हाफ सेल रिएक्शन। अब हम एक काम करते हैं, ये दोनों हाफ सेल रिएक्शन को ऐड कर देते हैं, ठीक है ना। ऐड करते हैं तब क्या होगा, देखो ऐड करने के बाद, ऐड करने के लिए मैंने पहले तो हाफ सेल रिएक्शन लिखा Zn, Zn two plus plus two electron, ये हो गया। और मैंने लिखा C U two plus plus two electron gives C U, बस दोनों को मैंने कॉपी कर लिया, ये दोनों रिएक्शन को, ठीक है, ये और ये। अब इनको ऐड कर दो। ऐड करोगे तो क्या होगा प्यारे बच्चों, ये ऐड कर दिया, two electron two electron cancel हो गए, मतलब ये हो गया आपका Zn plus C U two plus gives Zn two plus plus C U, हो गया कि नहीं हो गया? यही हो गया। अब इस रिएक्शन को, ये दोनों हाफ सेल रिएक्शन को ऐड करके बना है, तो इस रिएक्शन को मैंने क्या कहा दिया है, आप खुद प्रेडिक्ट करो, खुद सोचो, this is called cell reaction, ठीक है। ये कंप्लीट सेल रिएक्शन हो गया, ये एक रेडॉक्स रिएक्शन है, ठीक है। तो चलो अभी आपको मैंने क्या क्या बता दिया। अब मैंने आपको, आ, सेल हाफ सेल बता दिया, हाफ सेल रिएक्शन क्या हो गया ये बता दिया है ना। अभी हमने तीन टॉपिक कवर कर लिए। सेल रिप्रेजेंटेशन, अब आप सेल रिप्रेजेंटेशन को बहुत ध्यान से देखना कि ये सेल रिप्रेजेंटेशन क्या होता है, हम इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। एक्चुअली में कोई सेल है, ये एक सेल है ना मेरे पास में, एक सेल है, इस सेल को मैं प्रदर्शित कैसे करूं, लिखूं कैसे। तो यहां देखो, अब ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, ये जो सेल रिएक्शन जो लिखा है ना, इस सेल रिएक्शन को आप नोटिस करना। अब यहां देखोगे, यहां Zn से Zn2 plus, ठीक, और Cu से Cu2 plus से Cu। तो प्यारे बच्चों यहां पर Zn से Zn2 plus में क्या हो रहा है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है। लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब ऑक्सीडेशन, ठीक है। ऑक्सीडेशन कहां होता है, एनोड पे होता है, तो ये एनोड वाला पोर्शन हो गया, ठीक। अब यहां पर देखो Cu2 plus से Cu में कन्वर्ट हो रहा है, मतलब यहां पर क्या हो रहा है, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है, हो गया कि नहीं। और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब रिडक्शन, ठीक है। तो आप देखो सेल रिप्रेजेंटेशन, मैं यहां पर लिखता हूं सेल रिप्रेजेंटेशन।
Cell Representation, ठीक है। अब हम कई बार क्या होता है कि ये तो रिएक्शन है, सेल रिएक्शन है, इस सेल रिएक्शन को मैं कैसे और दूसरे तरीके से लिख सकता हूं। तो देखो मैंने पहले लिखा Zn और ये वर्टिकल लाइन, फिर Zn2 plus, notice कर लेना, ठीक है, Zn oblique Zn2 plus, ये वर्टिकल लाइन लिखा Zn2 plus, ठीक है। इसके बाद मैंने दो पैरेलल लाइन ड्रॉ कर दिए, यहां मैंने कुछ गैप किया है, क्यों गैप किया थोड़ी देर बाद बोलूंगा मैं, ठीक है। Cu पहले लिखा 2 प्लस के साथ में, ये वाला पहले लिखा, फिर वर्टिकल, फिर यहां मैं कुछ गैप कर देता हूं, फिर Cu2, ठीक है। तो चलिए ये सेल रिप्रेजेंटेशन एक बार फिर से मैं बोल रहा हूं, पहले तो लिख दिया, आप समझ लो क्या होगा। तो प्यारे बच्चों ये दो है रिएक्टेंट, ये दो है प्रोडक्ट। इस रिएक्टेंट को मतलब ये Zn है ना, रिएक्टेंट मान लेते हैं, बहुत इजी वर्ड्स में मैं बोल रहा हूं, रिएक्टेंट, इस Zn का रिलेशन किससे है, Zn2 plus, तो, तो ये मैंने पहले लिख दिया। और Cu2 plus का रिलेशन किससे है, Cu से, तो वो मैंने बाद में लिखा। अब किसे पहले लिखना है किसे बाद में लिखना है वो भी मैं आपको बोल रहा हूं, और दोनों के बीच में क्या होगा, एक पैरेलल लाइन होगा, ठीक है। तो सुनना, जो पोर्शन में एनोड है, एनोड मैंने बता दिया आपको, याद रख लेना, एनोड मतलब लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, जो इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा वो एनोड हो गया, ठीक है। तो जो एनोड वाला पोर्शन है उसको आप पहले लिखने वाले हैं, पैरेलल लाइन के पहले लिखने वाले हैं, या आप इसको ऐसा भी बोल सकते हो जहां पर ऑक्सीडेशन हो रहा है वो आपका पहले लिखा जाएगा, जो बाद में हो लिखा है वहां पर डेफिनेटली वो है कैथोड, और कैथोड का मतलब क्या होता है बताइए, कैथोड में होगा रिडक्शन, मतलब रिडक्शन वाला पोर्शन मैंने बाद में लिखना है। क्लियर हो गया? मतलब ये हो गया रिएक्टेंट, ये हो गया प्रोडक्ट, ये हो गया रिएक्टेंट, ये हो गया प्रोडक्ट। आपको कभी भी सेल रिप्रेजेंटेशन दिया है तो इसका मतलब क्या आप इससे ये रिएक्शन लिख सकते हो? लिख सकते हो ना। आप क्या करोगे, रिएक्टेंट प्रोडक्ट पहली बार लिखा, ये एक्चुअली में ये इधर क्या है, ये है एक्चुअली में हाफ सेल, हो गया कि नहीं। तो हाफ सेल का रिएक्शन इधर लिखा, रिएक्टेंट प्रोडक्ट, इनके बीच में कितने इलेक्ट्रॉन का गैप है वो लिख लिया। यहां पर रिएक्टेंट प्रोडक्ट, इनके बीच में कितने इलेक्ट्रॉन का डिफरेंस है वो लिख लिया। फिर दोनों को क्या कर दिया, ऐड कर दिया। तो यहां से मैं कहां चला जाऊंगा, यहां पर। तो ये भी आपको एनसीईआरटी में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चंस दिए हुए हैं, मैं आपको करा दूंगा क्वेश्चंस भी, बट अभी तो आप कॉन्सेप्ट समझो। तो आपका ये सेल रिप्रेजेंटेशन हो गया। पहले आपको एनोड हाफ रिएक्शन का हाफ रिएक्शन लिखना है, उसके बाद parallel line cathode half reaction लिखना है, ठीक है। अब आप थोड़ा सोच रहे होगे कि सर ये गैप क्या है, ये जो मैंने यहां पर कुछ खाली स्पेस छोड़ रखा है वो क्या है। तो आप वो सुनो प्यारे बच्चों, वो भी मतलब सेल रिप्रेजेंटेशन का ही एक पार्ट है। तो यहां आप देखना इस, इस टॉपिक पे आप देखो, फिर से आ जाओ। तो यहाँ पर मैंने कंटेनर लिया है, इस कंटेनर में कौन सा सॉल्यूशन पुटअप किया है, ZnSO4 solution मैंने रख रखा है। तो ये सॉल्यूशन है तो इसका कुछ ना कुछ कंसंट्रेशन तो होगा ना, कुछ ना कुछ सांद्रता तो होगा। वैसे यहाँ पर CuSO4 लिखा हुआ है तो इसकी भी कुछ ना कुछ कंसंट्रेशन तो होगा। चलो मैं आपको समझाने के लिए बोल देता हूं, यहां पर मैंने वन मोलर कंसंट्रेशन रख रखा, रखा है और यहां पर भी वन मोलर है, कुछ ना कुछ कंसंट्रेशन है, ठीक है। तो यही कंसंट्रेशन मुझे यहां पर पुटअप करना होता है, ये वन मोलर कंसंट्रेशन और ये वन मोलर कंसंट्रेशन। वैसे कंसंट्रेशन मैं आपको एग्जांपल में वन मोलर लिखा हूं, कुछ भी हो सकता है, तो गैप करने का पर्पस वही था। तो ये टोटल सेल रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है ना। तो चलिए मैंने अभी आपको इस टॉपिक में यहां आप देख सकते हैं मैंने सेल रिप्रेजेंटेशन भी बता दिया, क्लियर हो गया, ठीक है। चलिए अब अगली बात देखते हैं। प्यारे बच्चों यहां पर आप ध्यान से देखना, इस, इसमें देखो मैंने अभी आपको यहां पर यह बताया बार बार कि यहां पर जो जिंक है वो दो पार्ट में टूट गया, जिंक आयन और इलेक्ट्रॉन, ठीक है। यहां पर देखो ये जिंक आयन, जिंक आयन कौन सा चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है। तो ये पॉजिटिव चार्ज यहां पर धीरे धीरे इकट्ठा हो रहा है। कहां पर इकट्ठा हो रहा है, सॉल्यूशन पे। ये सॉल्यूशन पे धीरे धीरे पॉजिटिव चार्ज आते जा रहे हैं। अब देखो इधर ये इलेक्ट्रॉन इधर आए आए आए, यहां पर ये इलेक्ट्रॉन यहां पर आ रहे हैं। इस इलेक्ट्रॉन को किसने एक्सेप्ट कर लिया, कॉपर आयन ने एक्सेप्ट कर लिया। तो यहां पर इस सॉल्यूशन में अब क्या रह जाएगा, निगेटिव चार्ज रह जाएगा कि नहीं रह जाएगा, ठीक है ना। तो यहां पर निगेटिव आयन मतलब ये वाला कंसंट्रेशन धीरे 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 बढ़ रहा है और यहां पर पॉजिटिव चार्ज धीरे धीरे बढ़ रहा है। क्लियर हो गया आपको? देखो वीडियो में यदि कोई भी प्रॉब्लम होगा तो मुझे कमेंट करके पूछ लेना, अदरवाइज वीडियो को बार बार रिपीट करके देखना ताकि आपको चीजें बहुत क्लियरली समझ में आए। तो कुल मिला के क्या हुआ कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले यही तो बोला था कि स्टार्टिंग में सेल का जो ब्राइटनेस होता है, आपकी जो बैटरी का जो ब्राइटनेस होता है वो ज्यादा क्यों होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन बहुत आसानी से इधर फ्लो हो रहा है, बहुत आसानी से। लेकिन चार दिन, आठ दिन, दस दिन बाद आपका बैटरी जो है उसका ब्राइटनेस कम इसलिए होता जाता है क्योंकि अब इलेक्ट्रॉन धीरे धीरे इधर फ्लो होने लगेगा, धीरे फ्लो होगा। शुरू में स्टार्टिंग में फास्ट फ्लो हो रहा था, अब धीरे फ्लो होगा। क्यों? क्योंकि यहां पर सॉल्यूशन में जो पॉजिटिव चार्ज है वो इलेक्ट्रॉन को इधर जाने से रोकेंगे, पहली बात। और दूसरी बात, ये इलेक्ट्रॉन इधर एक्सेप्ट हो रहा है, है ना। अब यहां पर निगेटिव चार्ज है जो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने से रोकेंगे, मतलब इलेक्ट्रॉन को अंदर आने से रोकेंगे।
तो कुल मिला के ये हो गया कि इलेक्ट्रॉन का फ्लो धीरे धीरे कम हो गया, ठीक है। तो इसी को समझने के लिए हमने क्या किया, यहां पर अब ध्यान से देखोगे अगली बात, यहां मैंने एक इन्वर्टेड यूट्यूब बोल दिया। ये क्या है? ये वो यूट्यूब नहीं है जो आप समझ, जो आप देख रहे हो, ये एक यू, यू ऐसा वाला यू, अल्फाबेट्स यू, एक ये यूट्यूब है, ठीक है, यूट्यूब, और वो भी कैसा है, इन्वर्टेड। इन्वर्टेड मतलब पलटा हुआ, मतलब जैसा जस्ट ये ऐसा समझ लो आपको। मैंने ये डायग्राम तो मैं थोड़ा रफ एंड बना रहा हूं इसलिए थोड़ा दिक्कत हो सकता है आपको, बट आप बातों को ध्यान से सुनते रहो, ठीक है। इन्वर्टेड यूट्यूब रखा है, इस इन्वर्टेड यूट्यूब को हम बोलते हैं Salt Bridge, Salt Bridge, ठीक है, Salt Bridge कहते हैं। अब ये Salt Bridge का रोल क्या होता है? तो Salt Bridge क्या होता है कि यहां पर धीरे धीरे जो पॉजिटिव डेवलप हो रहा है, यहां जो धीरे धीरे निगेटिव चार्ज का कंसंट्रेशन जो बढ़ रहा है ना, उसको ये क्या करता है, न्यूट्रल करता है। क्या करता है? न्यूट्रल करता है। कैसे न्यूट्रल करता है? तो Salt Bridge में हम क्या पुटअप कर देते हैं, इलेक्ट्रोलाइट पुटअप कर देते हैं। यहां पर एक सॉल्यूशन है, ठीक है, कौन सा सॉल्यूशन है, एक कोई इलेक्ट्रोलाइट है, कहां पर, इसमें, इसमें, इसमें मैंने एक इलेक्ट्रोलाइट पुटअप कर दिया है, ठीक। अब देखो क्या होगा, ये एक इलेक्ट्रोलाइट है, इलेक्ट्रोलाइट को सपोज मैं ए बी कह देता हूं, ठीक है, मान लिया ए बी है, तो ये प्यारे बच्चों कैसे टूटता है, ए प्लस और बी माइनस पे ब्रेक होगा। इलेक्ट्रोलाइट का तो कॉन्सेप्ट ही यही होता है ना कि ए प्लस और बी माइनस में टूटता है। एक्चुअली में Salt Bridge का पर्पस क्या है, ये दोनों सॉल्यूशन को, ये जो हाफ सेल के में जो दोनों सॉल्यूशन पुटअप किया है ना मैंने, इस दोनों सॉल्यूशन को वो न्यूट्रल मेंटेन करता है। न्यूट्रल क्यों मेंटेन करता है? ताकि इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता रहे, ठीक है। तो चलो अभी कैसे न्यूट्रल मेंटेन करेगा खुद सोचो। यहां पर मैंने बताया, यहां पर इस सॉल्यूशन पे कौन सा चार्ज बढ़ रहा है, पॉजिटिव चार्ज का कंसंट्रेशन धीरे धीरे बढ़ रहा है, यहां पर निगेटिव चार्ज का कंसंट्रेशन धीरे धीरे बढ़ रहा है, जिसके कारण इलेक्ट्रॉन का यहां से निकलना और यहां एक्सेप्ट करना डिफिकल्ट हो गया है। तो मैंने Salt Bridge यूज किया। Salt Bridge में एक सॉल्यूशन है जो ए प्लस और बी माइनस प्रोवाइड करेगा। यहां पर धीरे धीरे प्लस बढ़ रहा है, तो Salt Bridge से मैंने क्या किया ना, यहां पर से मैंने, यहां से मैंने इस सॉल्यूशन में धीरे धीरे क्या डाल दिया, एक निगेटिव चार्ज डाल दिया, जो इसमें यहां पर देखो, यहां से ड्रॉप ड्रॉप करके इसमें धीरे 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 इस सॉल्यूशन पे गिरता जाएगा। उसी प्रकार प्यारे बच्चों, यहां से कौन सा चार्ज, इस साइड पे इस कंटेनर में कौन सा चार्ज गिरेगा, पॉजिटिव चार्ज गिरने लगेगा, ए प्लस मैंने जिसे बोल दिया, ए प्लस पॉजिटिव चार्ज यहां पर गिरने लगेगा। तो आप केवल कॉन्सेप्ट को सुनो, इसका मैं थ्योरी आपको अभी बताने वाला हूं, नोट्स बना लेना। क्या है कि निगेटिव चार्ज यहां ड्रॉप ड्रॉप होता जा रहा है, पॉजिटिव चार्ज यहां ड्रॉप ड्रॉप गिरता जा रहा है। तो यहां पर सॉल्यूशन अब न्यूट्रल हो गया, प्लस और माइनस न्यूट्रल हो गया, उदासीन हो गए। यहां पर भी माइनस प्लस न्यूट्रल हो गया, उदासीन हो गया। तो मैं यदि सॉल्यूशन को न्यूट्रल कर दूं with the help of salt bridge, तो फिर इलेक्ट्रॉन का फ्लो आसानी से बना रहेगा। तो सॉल्ट ब्रिज का रोल क्या है? सॉल्ट ब्रिज एक्चुअली में ये दोनों कंटेनर के सॉल्यूशन को न्यूट्रल मेंटेन करता है ताकि इलेक्ट्रॉन का फ्लो आसानी से होता रहे। तो प्यारे बच्चों, अब मैं सॉल्ट ब्रिज का कॉन्सेप्ट भी आपको मैंने बता दिया, ये सॉल्ट ब्रिज मैंने बता दिया आपको, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए अभी यहां पर एक थ्योरेटिकल बात देख लेते हैं। सॉल्ट ब्रिज का ये डेफिनेशन ये बोर्ड में पूछ लेते हैं, तो कॉपी पेन लें और नोट डाउन कर लें क्या होता है। मैं एक बार आपको कंप्लीट इसका डेफिनेशन बोल देता हूं, मतलब थ्योरेटिकल बात है ये, आप इसको लर्न कर लेंगे। तो क्या करता है, it helps to, salt bridge के बारे में बता रहे हैं, it helps to complete the electrical circuit, ठीक है। तो एक्चुअली में यहां पर ये मैं आपको बोल देता हूं कि ये, आ, यहां पर ये एक इलेक्ट्रिकल सर्किट बन रहा है, इसको कंप्लीट करने में हेल्प करता है। आपको मैंने थोड़ी देर पहले बताया ना कि यदि ये नहीं रहता तो इलेक्ट्रॉन आसानी से फ्लो नहीं होंगे, क्योंकि यहां पर प्लस और माइनस का कंसंट्रेशन बढ़ रहा है। तो इलेक्ट्रॉन को फ्लो हो, होने के लिए सॉल्ट ब्रिज का होना जरूरी है, तभी तो मैंने क्या बोल दिया यहां पर, सर्किट को वो कंप्लीट कर रहा है, सर्किट कंप्लीट हो रहा है मतलब इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे हैं। देखो अगली बात देखो, सॉल्ट ब्रिज का फंक्शन क्या है कि salt bridge provide a path, ये एक पाथ प्रोवाइड कर रहा है for mobility, mobility of charges between the half cell. Mobility मतलब मूव होना, ट्रेवल करना। देखो मैंने ट्रेवल करते हुए बता दिया, निगेटिव आयन इधर ट्रेवल कर रहा है, पॉजिटिव आयन इधर ट्रेवल कर रहा है, वो धीरे धीरे इस कंटेनर में ड्रॉप कर रहा है। तो यही तो मैंने लिखा है, क्या है ये प्रदान कर रहा है, salt bridge provide a path, एक रास्ता दे रहा है फॉर मोबिलिटी, मतलब मोबिलिटी मतलब मूव होना, किसके मूव होने के लिए, चार्ज को, किसके बीच में, हाफ सेल के बीच में। क्लियर हो गया? हिंदी में भी मैंने बोल दिया, इंग्लिश में तो आपके सामने लिखा ही है। और क्या करता है, it helps in maintaining, salt bridge maintain करता है two electrical neutral of electrolytes of two half cell. ये मैंने जो दो हाफ सेल में जो सॉल्यूशन पुटअप किया है उस सॉल्यूशन को वो न्यूट्रल मेंटेन करता है, ठीक है। अब देखना कैरेक्टरिस्टिक्स, आखिर सॉल्ट ब्रिज आपका कैसा होना चाहिए। तो यहां पर जो आपने जो सॉल्ट ब्रिज लिखा है वो एक इलेक्ट्रोलाइट है। ये एक ऐसा इलेक्ट्रोलाइट होना चाहिए जो जिंक सल्फेट के साथ में रिएक्शन ना करे।
रिएक्शन नहीं करना चाहिए, मतलब आपका सॉल्ट ब्रिज होना चाहिए इनर्ट, किसी के साथ में रिएक्शन ना करे। तो देखो हमने यहां पर लिख रखा है the electrolyte should be inert and it should not be react chemically with electrolytes of both half cell. दोनों हाफ सेल के इलेक्ट्रोलाइट्स के साथ में वो रिएक्शन नहीं करना चाहिए। और यहां पर लिख रखा है cation as well as anion of electrolyte used should be same ionic mobility. क्या मतलब हुआ इसका? इसका भी मतलब मैं आपको समझा देता हूं, बस आप समझो इस चीजों को कि यदि यहां पर निगेटिव चार्ज इधर आ रहा है, सॉल्ट ब्रिज का निगेटिव इधर आ रहा है, सॉल्ट ब्रिज का पॉजिटिव इधर आ रहा है, तो दो निगेटिव यदि इधर आते हैं तो दो पॉजिटिव इधर आना चाहिए। तो क्या होना चाहिए? Same ionic mobility, same ion provide होने चाहिए। ठीक है, कॉमन इलेक्ट्रोलाइट जो हम यूज करते हैं वो नॉर्मली सॉल्ट ब्रिज में KCl, KNO3 और अमोनियम नाइट्रेट यूज करते हैं, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये आपको लर्न करना है। तो प्यारे बच्चों ये जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं और जो ये फंक्शन है ये बोर्ड में कई बार पूछ लिया जाता है। ठीक है, अब ये तीन टर्म मैं बताने वाला हूं, बाकी सब मैंने आपको बता दिया। तो I hope अभी तक आपको सारी बातें समझ में आ रही होंगी। तो चलो नेक्स्ट बात समझते हैं। यहां आपने देखा कि जो जिंक रॉड है वो जिंक आयन और इलेक्ट्रॉन में टूट रहा है, जिंक आयन और इलेक्ट्रॉन में टूट रहा है, है ना। तो इसी कारण से क्या होगा, ये जिंक रॉड और ये सॉल्यूशन के बीच में एक पोटेंशियल डेवलप हो जाएगा। ठीक है, फिर से बोलता हूं मैं, क्या हो रहा है कि इस रॉड के कंपेयर में, रॉड मतलब इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड मतलब एनोड, तो एनोड के कंपेयर में सॉल्यूशन में पॉजिटिव चार्ज का कंसंट्रेशन बढ़ गया। उसी प्रकार इस कैथोड के कंपेयर में सॉल्यूशन में निगेटिव चार्ज का कंसंट्रेशन बढ़ रहा है, जो सॉल्यूशन और रॉड के बीच में एक पोटेंशियल डेवलप कर देता है। इसी को ही मैंने क्या कहा है प्यारे बच्चों, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। तो यहां पर अब डेफिनेशन आप देखिएगा, आप कॉपी पेन लो और आराम से नोट डाउन करो वीडियो पॉज करके। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या है? It may be defined as, इसे कैसे परिभाषित किया गया है, the tendency of an electrode to either loss or gain electrons when it is in contact with solution of its ion. क्या हो गया कि इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को कैसे परिभाषित किया गया है, ये एक प्रवृत्ति है इलेक्ट्रोड की। It is tendency of an electrode, electrode की प्रवृत्ति है, ठीक है, जो इलेक्ट्रॉन को लॉस करता है या गेन करता है। कब इलेक्ट्रॉन को लॉस और गेन करेगा?
जब इट इज कॉन्टेक्ट, जब मैंने उसको डीप कर दिया with solution of its ion, जैसे जिंक है तो जिंक सल्फेट का ही सॉल्यूशन। क्लियर हो गया बात? ठीक है, अभी मैं बताऊंगा आपको कि जिंक और जिंक सल्फेट ही क्यों लिया, लेकिन आगे पहले बात सुन लो। हेंस, इसीलिए the potential develop, potential develop हो जाता है बिटवीन, किसके बीच में, ये इंपॉर्टेंट है, मेटल एंड सॉल्यूशन। उस सॉल्यूशन और मेटल के बीच में पोटेंशियल डेवलप हो जाता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। अब ये जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है वो दो होते हैं। कौन कौन से दो होते हैं प्यारे बच्चों? एक होता है ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, एक होता है रिडक्शन पोटेंशियल। ठीक है ना। ऑक्सीडेशन का मतलब क्या होता है, मैंने थोड़ी देर पहले तो बताया था, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। और रिडक्शन का मतलब क्या होता है, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन या एक्सेप्ट ऑफ इलेक्ट्रॉन। ठीक है, तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, अभी इस एग्जांपल में देखो, ये रॉड और सॉल्यूशन के बीच में एक पोटेंशियल डेवलप हो रहा है, इसे मैं कौन सा पोटेंशियल कहने वाला हूं, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। और इलेक्ट्रोड पोटेंशियल में भी कौन सा पोटेंशियल कहने वाला हूं, तो इसे मैं कहने वाला हूं ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, ये देखो मैंने लिख दिया है ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। क्यों ऑक्सीडेशन पोटेंशियल इसे कहा? क्योंकि यहीं पर इलेक्ट्रॉन लॉस हो रहा है। ठीक है, ये एक प्रकार का मैं फिर से बोल देता हूं, यहां पर इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है। अब और अच्छे शब्दों में बोला तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, क्योंकि यहां पर इलेक्ट्रॉन लॉस हो रहा है, तो लॉस हो रहा है इसलिए इसको मैंने बोल दिया है ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। उसी प्रकार से यहां पर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट हो रहे हैं, तो जो यहां पर पोटेंशियल डेवलप होगा किसके बीच में, कैथोड और सॉल्यूशन के बीच में, उसे मैं क्या कहने वाला हूं, उसे मैंने बोलने वाला हूं रिडक्शन पोटेंशियल। ठीक है, तो ये, अ, एक बात और समझ लेना, मैंने आपको क्या बता दिया, अब मैंने आपको ये बता दिया, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल भी बता दिया, ऑक्सीडेशन इलेक्ट्रोड पोटेंशियल और रिडक्शन इलेक्ट्रोड पोटेंशियल बता दिया। अब ये दो टर्म को ध्यान से देखो, ये दो टर्म कौन सा, स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल और स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल, ये दो टर्म क्या होते हैं। तो कुछ भी नहीं, आप यदि इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को समझ गए तो इसी इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को अब मैंने ऑक्सीडेशन और रिडक्शन पोटेंशियल बोल दिया। अब ऑक्सीडेशन पोटेंशियल और रिडक्शन पोटेंशियल को के सामने मैंने एक स्टैंडर्ड टर्म यूज कर लिया। ठीक है, तो ये समझ लेना कि यदि ये सॉल्यूशन, कौन सा सॉल्यूशन, ये सॉल्यूशन जो है, यदि ये सॉल्यूशन है वन मोलर का, ये मैंने लिख ही रखा है वैसे वन मोलर स्टैंडर्ड, मतलब मैंने फिक्स कर दिया, और इस सॉल्यूशन का टेम्परेचर है 25 डिग्री सेंटीग्रेड या 298 केल्विन, क्लियर हो गया? तो यदि ये 25 डिग्री सेंटीग्रेड है, 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे है, मतलब रूम टेम्परेचर मान लो स्टैंडर्ड कंडीशन पे, और ये 1 मोलर सॉल्यूशन है, तो इस सिचुएशन में जो पोटेंशियल डेवलप होगा उसको हम क्या बोलते हैं? स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। तो स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कुछ भी नहीं है, कुछ नहीं, नया चीज नहीं है। जब मैंने कंसंट्रेशन को फिक्स कर दिया सॉल्यूशन का 1 मोलर और टेम्परेचर को भी फिक्स कर दिया, स्टैंडर्डाइज कर दिया, तब उस सिचुएशन में जो पोटेंशियल डेवलप हो रहा है उसको हम कहते हैं स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल या स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। ठीक है, तो इसको अब रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, अब आप बस वो लास्ट टॉपिक देख लो कि हम इसको प्रदर्शित कैसे करते हैं। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर मैंने थोड़ी देर पहले ये सेल रिएक्शन बताया था। इस सेल रिएक्शन पे देखो कि Zn और Zn2 plus के बीच में एक पोटेंशियल डेवलप हो रहा है। Zn2 plus तो सॉल्यूशन में गया ना, और Zn एक रॉड है, इनके बीच में पोटेंशियल डेवलप हो रहा है। इसी को मैंने क्या बोलना है, इसी को मैंने Zn2 plus में तो क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन। तो देखो हम इसको कैसे लिखते हैं, हम इसे लिखते हैं ई नॉट. नॉट का मतलब क्या है, स्टैंडर्ड। ई नॉट Zn, देखो यहाँ पर मैं पहले लिखने वाला हूँ रिएक्टेंट, फिर लिखने वाला हूँ प्रोडक्ट। तो Zn oblique Zn2 plus, ठीक है, Zn oblique Zn2 plus, ये प्रदर्शित करने का तरीका, रिप्रेजेंट करने का तरीका। अच्छा, इसे मैं शब्दों में क्या बोलने वाला हूँ, मैं इसे शब्दों में बोलने वाला हूँ स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन, क्योंकि Zn में क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन। तो ये मैं क्या कहने वाला हूँ, स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। क्लियर है क्या? Zn से Zn2 plus है तो Zn से Zn2 plus में इलेक्ट्रॉन लॉस हो रहा है, इसलिए मैंने इसको क्या बोल दिया, स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। और देखो ध्यान से देखो, ई नॉट, ठीक है, मैं यहाँ पर क्या लिखने वाला हूँ, फिर से रिएक्टेंट पहले लिखूँगा, प्रोडक्ट बाद में लिखूँगा। तो रिएक्टेंट पहले लिखा तो ये हो गया Cu2 plus oblique Cu। इसे मैं शब्दों में क्या बोलने वाला हूँ, तो ये है स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल, ठीक है, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल। एक्चुअली में ये क्या है, यही आपको सबसे ज्यादा यूज होने वाला है न्यूमेरिकल्स में। तो आप ये रिप्रेजेंटेशन को बहुत अच्छे से देख लो।
Zn से Zn2 plus लिखा हुआ है, मतलब यहां पर इलेक्ट्रॉन लॉस हो रहा है, वो तो आपको समझ में आ ही जाएगा। तो इसे मैंने शब्दों में बोल दिया है स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। और Cu2 plus से Cu मतलब आप रिएक्टेंट पहले लिखने वाले हैं, प्रोडक्ट बाद में लिखने वाले हैं। तो इसको मैंने क्या बोल दिया है, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल। ठीक है, अब यहां पर जो पोटेंशियल डेवलप हो रहा है वही तो स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है। अब इसकी कुछ ना कुछ वैल्यूज होती है, कुछ ना कुछ वैल्यू होती है। जैसे मैंने बोल दिया ये 5 वोल्ट है या 6 वोल्ट है, कुछ ना कुछ वोल्टेज होगा, पोटेंशियल है मतलब वोल्टेज होगा। ठीक है, तो ये हाफ सेल का वोल्टेज है, ये हाफ सेल का वोल्टेज है। तो एक्चुअली में सेल का वोल्टेज क्या होगा, सेल का पोटेंशियल कितना होगा, ई सेल, ये पूरे सेल का। तो आप ई सेल का पोटेंशियल क्या बोलने वाले हैं, सेल किससे किससे मिलकर बना हुआ है, एनोड से मिलकर बना है और कैथोड से मिलकर बना है। ठीक है ना, एनोड से मिलकर बना है और कैथोड से मिलकर बना हुआ है। मैं स्टैंडर्ड कंडीशन पे ले लेता हूं सेल को, मतलब जो सेल हम जो सेल का जो पोटेंशियल है आखिर वो कितना वोल्टेज देगा, ये एनोड और कैथोड के पोटेंशियल का योग होता है, मतलब इन्हीं दोनों का सम होता है। अब देखो आप, मैंने ई एनोड क्या लिखा है, अब भाई सिंपल सी बात है, मैंने आपको बोल रखा है ना, एनोड का रिलेशन किससे है, ऑक्सीडेशन से है कि नहीं है। तो मैं ये वाले टर्म को और क्या कह सकता हूं, ये एक्चुअली में क्या है, ये है एक्चुअली में ई not of anode. समझ में आया क्या? ठीक है, standard oxidation potential E anode या standard reduction potential E cathode. तो देखो मैं यहां पर इसे ऐसा कह सकता हूं, ई not Z N से Z N two plus plus E naught C U two plus oblique C U. ठीक है, तो I hope आपको ये सारी बातें समझ में आ गई होंगी। वीडियो काफी लंबा हो गया है, इसीलिए आ, आपके लिए इसे मैं एक वीडियो में तो मैंने बना ही दिया है। अब मैं क्या करूंगा, इसे इस जितने भी टॉपिक हैं उसे एक छोटे-छोटे वीडियोस में भी बनाने वाला हूं। लेकिन आपको सजेशन ये है कि आपका ये वीडियो इसलिए लंबा हो गया क्योंकि इसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट एक साथ कवर हुए हैं। ठीक है, तो आप इन जो लास्ट में जो मैंने सारे टॉपिक्स बताए हैं आप उसे केयरफुली नोट डाउन करें कॉपी में, तभी आपको ये समझ में आएगा। ठीक है, तो I hope आपको ये सारी बातें समझ में आ गई होंगी। Thank you very much.